हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Roshan Sah study point में। तो आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का जो सेकंड बुक है geography की, जिसका नाम है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व एवं वृद्धि की, इस वीडियो का ये सेकंड पार्ट है, तो हम डिस्कस करेंगे। हमने पिछली वीडियो में हमने ये डिस्कस कर लिया था कि आखिर जो विश्व में जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्तियां हैं, यानी आरंभ से लेकर अब तक जनसंख्या में क्या-क्या परिवर्तन आया है, इस सभी चीज़ों के बारे में हम पहली वीडियो में हम डिस्कस कर चुके थे। अब हम बात करते हैं, इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक या जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक। अगर बात की जाए कि जनसंख्या किसी दूसरे क्षेत्र में जाती क्यों है, ठीक है ना, यानी किसी दूसरे क्षेत्र में जाने के लिए और क्या ऐसी चीज़ें होती हैं जो उस क्षेत्र में और आकर्षित होती हैं। तो पहला हम बात करते हैं भौतिक कारकों में पहला आता है उच्चावच। उच्चावच भी बच्चों आप कह सकते हो या भू आकृति भी कह सकते हो। इसके अंदर बेसिकली होता क्या है कि जो लोग होते हैं समतल मैदानों और जो मैदानी जो क्षेत्र होते हैं उन क्षेत्रों में लोग क्या होते हैं, रहने की ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ फसलों के उत्पादन के लिए सड़क, उद्योग, ये क्षेत्र क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों के लिए क्या होते हैं, उपयुक्त होते हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में क्या होता है, जनसंख्या कम निवास करती है। क्यों? क्योंकि उन क्षेत्रों में इन चीज़ों का विकास नहीं हो पाता। इसीलिए ज़्यादातर जो जनसंख्या है या विश्व की अधिकांश जनसंख्या मैदानी क्षेत्रों में रहने की ज़्यादा प्राथमिकता देती है। आप सभी को पता होगा कि गंगा का मैदान विश्व के सर्वाधिक सघन जनसंख्या वाले क्षेत्रों में से एक माना जाता है। इसके साथ साथ जो हिमालय है, हिमालय के पर्वतीय जो भाग होते हैं वहाँ जनसंख्या बहुत कम पाई जाती है। इसके साथ दूसरा जो कारक है वो है जलवायु। अर्थात लोग क्या होते हैं, ना ज़्यादा अधिक ठंडे और ना ज़्यादा अधिक गर्म प्रदेशों में रहने की अपेक्षा लोग सम जलवायु में ज़्यादा रहने की प्राथमिकता देते हैं। एक अन्य कारक क्या है जिसे हम कहते हैं मृदा। मृदा भी एक महत्वपूर्ण कारक है बच्चों। क्यों? क्योंकि जिन क्षेत्रों में ज़्यादा भूमि उपजाऊ होती है उन क्षेत्रों में लोग ज़्यादा निवास करते हैं। क्योंकि क्या होता है, जो मृदा है वो कृषि को उस क्षेत्र में बढ़ावा देती है। आप देख भी सकते हो ज़्यादातर सभ्यताओं का विकास जो हुआ है वो नदियों के किनारे ही हुआ है। क्यों? क्योंकि वहाँ उपजाऊ मृदा मिल जाती है। ठीक है, तो हम उपजाऊ मृदा भी हम कह सकते हैं कि ये जनसंख्या घनत्व या वितरण को प्रभावित करने वाला एक मुख्य कारक है। इसके साथ साथ एक अन्य कारक आता है जल की उपलब्धता।
जल आप सभी को पता है जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। लोग उन्हीं क्षेत्रों में रहने की ज़्यादा प्राथमिकता देते हैं जहां जल आसानी से उपलब्ध हो जाए या जल पीने योग्य हो, क्योंकि लोग क्या होते हैं, जल का प्रयोग पीने के लिए करते हैं, नहाने के लिए करते हैं, या भोजन बनाने के लिए, या पशुओं के लिए, फसलों की सिंचाई के लिए, उद्योगों के लिए या नौचालन के लिए करते हैं। तो इसीलिए क्या होता है, लोग उन्हीं क्षेत्रों में रहने की ज़्यादा वरीयता या प्राथमिकता देते हैं जहां जल उपलब्ध हो। नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो हमारा भौतिक कारक। अब बात करते हैं आर्थिक कारक की। तो बच्चों आर्थिक कारक में सबसे पहला आ जाता है हमारा नगरीकरण। नगरीकरण का अर्थ क्या होता है कि देखो आप सभी को पता है कि नगरीय क्षेत्रों में क्या होता है, रोजगार के बेहतर अवसर होते हैं, शिक्षा भी बहुत उच्च स्तरीय पाई जाती है और चिकित्सा सुविधाएं भी अच्छी होती हैं, परिवहन व्यवस्था बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और जो संचार है, ठीक है ना, ये भी यहाँ बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। तो नगरीय क्षेत्रों में रोजगार के बेहतर अवसर, शैक्षणिक यानी शिक्षा संस्थान, चिकित्सा सुविधाएं, परिवहन व्यवस्था का अच्छा होना, ये सभी चीज़ें क्या करती है, जो मतलब लोगों को क्या करती है, अपनी ओर आकर्षित करती है। एक अन्य कारक हमारा कौन सा है, आर्थिक कारक में एक अन्य कारक जिसे हम कहते हैं औद्योगिकरण। औद्योगिकरण भी बच्चों ज़्यादा प्रभावित करता है। क्यों? क्योंकि जिन क्षेत्रों में उद्योग ज़्यादा होंगे तो कॉमन सी बात है कि वहाँ रोजगार के अवसर बहुत ज़्यादा होंगे और रोजगार की संख्या रोजगार के अवसर ज़्यादा होंगे तो बड़ी संख्या में लोग क्या होंगे, औद्योगिक क्षेत्रों में क्या होंगे, आकर्षित होंगे, यानी जाएंगे वहाँ। क्योंकि उद्योगों में क्या होता है, बहुत सारे जैसे वहाँ बैंक भी, जहाँ जिन क्षेत्रों में उद्योग होंगे तो वहाँ बैंक भी होगा, दुकानदार भी होंगे, डॉक्टर भी होगा, अध्यापक भी होंगे और अन्य सेवाएं उपलब्ध होंगी। तो हम कह सकते हैं कि औद्योगिकरण भी क्या करता है कि जनसंख्या को अपनी ओर आकर्षित करता है। आप उदाहरण के लिए समझ सकते हैं, जापान का एक कोम्बो जो कोम्बे ओसाका प्रदेश है, ये एक औद्योगिक क्षेत्र है, तो यहाँ जनसंख्या बहुत ज़्यादा रहती है। नेक्स्ट बात करते हैं खनिजों की। तो देखो ज़्यादातर जनसंख्या उन्हीं क्षेत्रों में निवास करने की ज़्यादा प्राथमिकता देती है जिन क्षेत्रों में खनिज ज़्यादा होंगे, क्योंकि जिन क्षेत्रों में खनिज ज़्यादा होंगे उन क्षेत्रों में औद्योगिक गतिविधियाँ ज़्यादा होंगी और औद्योगिक गतिविधियाँ जब ज़्यादा होंगी तो वहाँ कुशल और अर्धकुशल दोनों प्रकार की श्रमिकों की आवश्यकता ज़्यादा होगी और जो लोग हैं वो उस क्षेत्र में ज़्यादा बसने की प्राथमिकता देंगे। ठीक है, तो ये रहे। इसके साथ साथ एक अन्य कारक हमारा कौन सा आता है बच्चों, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। ये भी क्या करता है, जनसंख्या को अपनी ओर आकर्षित करता है। कैसे? आप लोगों को पता है कुछ स्थान धार्मिक अथवा सांस्कृतिक महत्व के कारण अधिक लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है। ठीक इसी प्रकार लोग उन्हीं क्षेत्रों को, उन क्षेत्रों को छोड़कर जहाँ सामाजिक और राजनीतिक अशांति होती है, ठीक है ना, या बोला जाए झगड़े होते हैं, ठीक है ना, या मतलब अशांति असुरक्षा होती है, ठीक है, या राजनीतिक स्थिरता, मतलब इस इस क्षेत्रों में नहीं रहते लोग, उन्हीं क्षेत्रों में रहते जहाँ धार्मिक कारक हो, शांति और सुरक्षा हो और राजनीतिक स्थिरता हो। इन क्षेत्रों में रहने की जो लोग हैं प्राथमिकता ज़्यादा देते हैं यहाँ रहने की। नेक्स्ट बात करते हैं जनांकीय संक्रमण सिद्धांत। बच्चों, जनांकीय संक्रमण सिद्धांत हमारी इस पुस्तक, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो ये ध्यान से अब सुनिए। जनांकीय संक्रमण सिद्धांत में होता क्या है कि आप ग्राफ देख सकते हैं, इसमें देखा गया है, देखो ग्रामीण जो होता है, ग्रामीण, खेतीहर और अशिक्षित, ठीक है, ग्रामीण, खेतीहर, अशिक्षित, ये क्या करते हैं, उन्नति करके क्या करते हैं, नगरीय, औद्योगिक और शिक्षित बनते हैं, ठीक है। और उच्च जन्म दर, उच्च मृत्यु दर से निम्न जन्म दर, निम्न मृत्यु दर में परिवर्तित हो जाते हैं। इसी को ही हम जनांकीय संक्रमण सिद्धांत कहते हैं। मतलब इसके अंदर क्या है, हम पहले कैसे थे, पहले हम क्या थे, ग्रामीण थे, खेतीहर थे, अशिक्षित थे, लेकिन हम उन्नति करके क्या हो गए, नगरीय हो गए, औद्योगिक हो गए, शिक्षित हो गए हैं, ठीक है ना। अभी और पहले क्या था, जन्म दर भी ज़्यादा थी और मृत्यु दर भी ज़्यादा था, लेकिन वर्तमान में क्या है, निम्न जन्म दर है और निम्न मृत्यु दर है, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या करती हैं, मतलब ये वर्तमान की स्थिति को दर्शाता है। अब बात की जाए जनांकीय संक्रमण सिद्धांत की, मुख्यतः तीन अवस्थाएं हैं। पहला अगर बात की जाए, प्रथम अवस्था की अगर बात की जाए तो इस अवस्था में, यानी प्रथम अवस्था में क्या था कि उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर के कारण जनसंख्या स्थिर थी। मतलब जनसंख्या भी ज़्यादा, यानी जन्म दर भी ज़्यादा था और मृत्यु दर भी ज़्यादा थी, और दोनों समान होने के कारण जनसंख्या स्थिर थी। इसके साथ साथ बड़े परिवारों को संपत्ति समझा जाता था उस टाइम पे, कि जितना बड़ा परिवार होगा उतनी ही संपत्ति समझी जाएगी उनको, और उनकी जीवन प्रत्याशा बहुत कम लोग होती, कम होती थी। इसके साथ साथ लोग क्या होते थे, प्राथमिक क्रियाकलापों में संलग्न होते थे, जैसे लोग कृषि करते थे, पशुपालन करते थे, मत्स्य पालन जैसी गतिविधियां किया करते थे। उन्हें उद्योग, कारखाने, संचार, इन सबसे कोई संबंध नहीं था। लोग प्राथमिक कार्य में ज़्यादा लगा करते थे। फिर इसके बाद इसकी दूसरी अवस्था आई। दूसरी अवस्था में क्या हुआ कि उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर के कारण जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ी, यानी जन्म दर तो ज़्यादा था लेकिन मृत्यु दर में बहुत ज़्यादा कमी आई। अब कमी आने का मुख्य कारण क्या था, चिकित्सा सुविधाओं का विकास होना, यानी उस समय हॉस्पिटल हॉस्पिटल का डेवलपमेंट हो चुका था, जिसके कारण मौतों में कमी आई, लेकिन लोग जागरूक इस टाइम पे नहीं थे, तो जनसंख्या उस समय बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। अगर तीसरी अवस्था की बात की जाए तो तीसरी अवस्था में जन्म दर भी निम्न है और मृत्यु दर भी निम्न है। ये जनांकीय संक्रमण सिद्धांत कहता है, ठीक है ना, कि ये जनांकीय संक्रमण सिद्धांत ये बताता है कि तीसरी अवस्था में जन्म दर भी निम्न है और मृत्यु दर भी निम्न है, और लोग जनसंख्या नियंत्रण के उपायों से अवगत हो गए हैं, उन्हें पता चल गया है कि वो किस तरीके से जनसंख्या को कंट्रोल कर सकते हैं, और लोग छोटे परिवार के महत्व को समझने लगे हैं कि अगर छोटा परिवार होगा तो अच्छा परिवार होगा, और लोग क्या हो चुके हैं, जागरूक हो चुके हैं, ठीक है, उन्हें पता चल गया है कि अगर हम लोग ज़्यादा बच्चे करेंगे तो क्या इससे इफेक्ट पड़ेगा समाज पर, ठीक है। तो ये हमारी तीसरी अवस्था है। तो ये हुआ हमारा जनांकीय संक्रमण सिद्धांत।
अब बात करते हैं कि आखिर जनसंख्या बढ़ेगी तो जनसंख्या होगा क्या, जनसंख्या के परिणाम क्या होंगे। तो जनसंख्या जो वृद्धि के परिणाम, पहला कारण क्या होगा, संसाधनों की कमी। अब जनसंख्या बढ़ेगी तो क्या होगा कि देखो रिसोर्सेज जो हमारे पास संसाधन है वो तो लिमिटेड है, यानी जो हमें संसाधन है वो तो हमारे पास कम है ना। अब जनसंख्या बढ़ेगी तो संसाधनों की धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। और कॉमन सी बात है, जो संसाधनों की कमी हो जाएगी, जो संसाधन हमारे पास उपलब्ध हैं उनकी मांग ज़्यादा बढ़ेगी तो उनके रेट जो प्राइस होता है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। इसके साथ साथ आपको क्या लगता है कि सभी लोग क्या इन संसाधनों को खरीद पाएंगे? कॉमन सी बात है, बहुत सारे खाने योग्य सामग्रियां हर कोई नहीं खरीद सकता, ठीक है, तो भूखमरी फैलेगी। इसके साथ साथ अकाल की स्थिति आएगी और संसाधनों के लिए एक से दूसरे व्यक्तियों में या देशों में एक दूसरे की क्या होगा, युद्ध होगा। तो ये होंगी जनसंख्या वृद्धि के परिणाम, ठीक है। इसके साथ साथ आप लोगों को पता है जनसंख्या नियंत्रण के उपाय। अच्छी अब बात होती है कि जनसंख्या को किस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है, तो हम कैसे कर सकते हैं, लोगों को जागरूक करके, गर्भ निरोधक को सुगम उपलब्धता, यानी गर्भ निरोधक जो चीज़ें होती हैं उनको आसानी से उपलब्ध करा के, और महिलाओं के स्वास्थ्य को बेहतर करके हम क्या कर सकते हैं, जनसंख्या नियंत्रण से मतलब जनसंख्या को कंट्रोल हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग पता है कि अभी जनसंख्या धीरे धीरे कितनी हो रही है, भारत की 135 करोड़ जनसंख्या हो चुकी है, यानी 135 करोड़ जनसंख्या। तो अब क्या होगा, संसाधन की मांग बढ़ेगी और हमारे पास लिमिटेड संसाधन भी हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जनसंख्या वितरण के प्रारूप। अर्थात अगर बात की जाए कि आखिर जनसंख्या का जो वितरण है वो किस प्रकार का है, तो इसे मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया बच्चों। पहला होता है सघन। सघन का मतलब क्या होता है, यानी विश्व के वह प्रदेश जहां जनसंख्या घनत्व 200 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर, एक किलोमीटर में 200 लोग रहते हैं, तो वहां जनसंख्या क्या होगा बच्चों, सघन होगा। जिन क्षेत्रों में क्या होता है 200 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर पाए जाते हैं, एक किलोमीटर में 200 लोग पाए जाते हैं, तो वहां जनसंख्या सघन होगा। उदाहरण के लिए अगर बात की जाए तो आपको पता है उत्तरी अमेरिका, ठीक है ना, उत्तरी अमेरिका हो गई, नील नदी हो गई, इन क्षेत्रों में जनसंख्या सघन पाई जाती है, ठीक है ना। अब आता है मध्यम, यानी विश्व के वह प्रदेश जहां जनसंख्या घनत्व 11 से 50 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर पाया जाता है, यानी 11 से 50 लोग एक किलोमीटर क्षेत्र में रहते हैं, तो वहां जनसंख्या क्या होगी, मध्यम होगी, ठीक है। उदाहरण के लिए आप बहुत सारे ऐसे देश ले सकते हो, जैसे अफ्रीका के, मतलब अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं और यूरोप के बहुत सारे देश हैं। इसके साथ साथ अब आता है विरल। विरल का मतलब क्या होता है, विश्व के वह प्रदेश जहां जनसंख्या घनत्व 0 से 1 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर पाया जाता है। यहाँ जहां एक किलोमीटर के एरिया में 0 या 1 बंदा ही पाया जाएगा। उदाहरण के लिए दलदलीय प्रदेश, मरुस्थलीय प्रदेश, शीत मरुस्थलीय प्रदेश, इन क्षेत्रों में जनसंख्या का जो घनत्व होता है ये बहुत कम होता है, ठीक है। तो ये है जनसंख्या, हमारे विश्व में जनसंख्या वितरण के प्रारूप, ठीक है। ये चैप्टर हमारा यहाँ कंप्लीट हो चुका है। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, इसकी जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपकी जल्द ही आ जाएगी। तो वीडियो को अच्छी, वीडियो अच्छे लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।